Hello everyone, welcome to our YouTube channel. My dear student, आज हम आपके लिए काफ़ी खुशखबरी लाए हैं जो आपको काफ़ी बेसब्री से इंतजार था। वो क्या है? CUET एग्जामिनेशन फॉर्म, जो कि फॉर्म फिलअप होना स्टार्ट हो गया है, जो कि एनटीए के थ्रू पब्लिश कर दिया गया है कि एग्जामिनेशन फॉर्म एंट्रेंस का कब से भरा जाएगा। तो डियर स्टूडेंट, आज हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे आपको फॉर्म फिलअप करने के पहले आपको क्या-क्या करना पड़ेगा, ठीक है। तो my dear parents, इसके पहले आपको क्या करना पड़ेगा, कैसे आप उसके वेबसाइट पे जाएंगे और कैसे फॉर्म को फिलअप करेंगे, वो आज हम आपको बताने वाले हैं, ठीक है। पहले क्या है, आपको कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है, इन the sense या पीसी में या फिर फ़ोन में, ठीक है। कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लीजिएगा। सिंपल आपको क्या वहाँ पे सर्च करना है, वो क्या सर्च करना है, C U E T Samarth dot A C dot in या फिर एप्लीकेशन फॉर्म cuet 2023। जैसे कि आप जितना सर्च करेंगे अपने ब्राउज़र पे तो आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस शो ऑफ होगा। तो इसमें क्या करना है, आपको आगे क्या करना है, पहले यहाँ पे दो ऑप्शन आपको शो ऑफ हो रहा होगा, साइन इन और रजिस्टर का। तो ठीक है, तो साइन इन आप तभी कर पाएंगे जब आप रजिस्ट्रेशन कर लेंगे, ठीक है। तो पहले हमको क्या करना पड़ेगा, रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। तो जैसे कि हम रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको शो ऑफ होगा स्क्रीन पे। आप अगर पीसी में खोलते हैं या फिर फ़ोन में, तो ऐसे ही आप अगर फ़ोन में खोलते हैं तो डेस्कटॉप मोड पे कर सकते हैं, then after आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। वहाँ पे आपको डेस्कटॉप करने से क्या फीचर्स मिलते हैं, आप थोड़ा स्क्रीन बड़ी खुलती है और हमें अच्छे से चीज़ों को विजिबल होता है, ठीक। तो जैसे आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नाउ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको डाउनलोड इंफॉर्मेशन बुलेट का ऑप्शन आपको शो ऑफ हो रहा होगा। तो कि जो जो चीज़ें हैं ये क्या होती हैं कि जितने जो एग्जाम हो रहा है वो कौन सी यूनिवर्सिटी कंडक्ट करा रही है, उनकी पॉलिसीज एंड क्राइटेरिया क्या है एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, और एग्जाम कैसे होल्ड होते हैं, और उनके फीस इंस्ट्रक्शन और सारी अदर चीज़ें भी इंक्लूड रहती हैं। अगर आप इन सब चीज़ों को पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं, वरना बाकी आपको हमारे यूट्यूब चैनल के थ्रू आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा कि कैसे फॉर्म को फिलअप करना है, ठीक। तो या अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो सिंपल डाउनलोड here पे क्लिक कर सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक। जैसे उसके बाद स्क्रॉल करके आप आएंगे, स्क्रॉल कर देंगे तो यहाँ पे आपको ये फीस स्ट्रक्चर दिखाई देगा, ठीक है। बुलेटिन डाउनलोड करने में आपको यहाँ पे दिखाई देगा कि यहाँ के फीस स्ट्रक्चर क्या है, क्या-क्या फीस होने वाली है, आप कितना सब्जेक्ट डोमेन सब्जेक्ट ऑक्यूपाइड करते हैं, ये उस पर डिपेंड करेगा कितना आपने सब्जेक्ट चूज किया है, ठीक। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ये जो होता है ना सेंट, जो सेंटर्स इन India है उनके लिए है, ठीक।
अब यहाँ पे क्या है, जनरल अनरिजर्व के लिए जो फीस है अप टू थ्री सब्जेक्ट के लिए, ठीक, सेवन हंड्रेड फिफ्टीन रुपीज़, ठीक है। और अदर ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए क्या है, माइनस फिफ्टीन रुपीज़ लेस हो जाता है, ठीक। और जैसे और क्या है, S T S C, P W B D third gender के लिए क्या होता है, सिक्स हंड्रेड फिफ्टीन रुपीज़ रहेगा, ठीक। और, और जो आउटसाइडर मतलब जो India के बाहर के जो फॉरेन कंट्री के लोग बिलोंग करते हैं, अगर इस चीज़ को फिलअप करना चाहते हैं तो उनके लिए फीस जो स्ट्रक्चर है वो कैरेक्टराइज किया गया है, तो आप वहाँ देख लेंगे। बाकी जो है India से बिलोंग करते हैं उनके लिए स्ट्रक्चर ये रहा फीस का, ठीक है। और जैसे स्क्रॉल करते नीचे आएंगे हम, ठीक, स्क्रॉल करेंगे आप नीचे तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा I have downloaded the information bulletin, मतलब कि आपने डाउनलोड कर लिया है बुलेटिन को। यहाँ पे उसके लिए ऑथेंटिकेशन के लिए आपको अप्रूवल लेना पड़ता है, तो क्लिक कर लेंगे। उसके बाद जो ऑप्शन हो रहा है क्लिक here to proceed पे, ठीक है, क्लिक here to proceed जैसे आप करेंगे तो आपका जो इंटरफेस स्क्रीन का शो अप ऐसे होगा कि यहाँ पे आपको दिख रहा होगा फॉर्म स्टेटस थ्री टाइप्स में आपको ओपन हो रहे होंगे। अप्लाई फॉर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन, आपको मैंने पहले ही बता दिया कि साइन इन तभी आप कर पाएंगे जब आप रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं, ठीक है my dear student. तो पहले आपको अप्लाई फॉर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, then after रजिस्ट्रेशन जब कर लेंगे आप तो जो सेकेंड वाला ऑप्शन है वो कब खुलेगा, खुलेगा जब आप साइन इन करेंगे, वहाँ से जाके जो आपकी ओटीपी जो एनटीए के थ्रू आपको प्रोवाइड किया जाएगा एक मैसेज के थ्रू, वहाँ से आपको रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे और जो पासवर्ड क्रिएट करेंगे वहाँ से आप उसको लॉगिन कर लेंगे, ठीक है। ये तो रहा बात का। और यहाँ पे क्या-क्या करना है, रजिस्ट्रेशन फॉर्म में क्या-क्या आपको रिक्वायरमेंट चीज़ें डालनी पड़ेगी वो क्या है, देखिए कैंडिडेट नेम क्या है, पहले आपका कैंडिडेट नेम डाला, आपका नाम क्या है वो आप यहाँ पे सिंपल फिलअप कर लीजिएगा। एंड फादर नेम जो आपके पिता का नाम क्या है उसको इंटर करने के बाद मदर्स का नाम इंटर करिएगा। और जो गार्जियन है आप अपने मम्मी पापा किसी का भी गार्जियन में नाम फिल्ड अप कर सकते हैं। और कैंडिडेट डेट ऑफ बर्थ, जो आपका डेट ऑफ बर्थ है उसको आप सिंपल यहाँ पे फिलअप कर लीजिएगा। और जेंडर, नेशनलिटी और आइडेंटिफिकेशन टाइप जो आपको शो ऑफ हो रहा है, आपको जो यहाँ पे जितनी भी चीज़ें शो ऑफ हो रही है उस हिसाब से आपके पास जो भी रिक्वायरमेंट चीज़ें मौजूद हैं, या फिर स्कूल आईडी कार्ड ही फिलहाल बच्चों के स्टूडेंट के पास होते हैं, या फिर आपके पास अगर, अ, यूआईडी यानी कि आधार कार्ड, अब सभी लोगों के पास आधार कार्ड होगा ही, तो आप सिंपल आधार कार्ड नंबर जो यूआईडी नंबर होता है वहाँ पे एंटर करने के बाद आप उसको फिलअप कर लेंगे। Then after आपके आप प्रेजेंट एड्रेस जो आपको दिखाई दे रहा होगा, आप कहाँ इस टाइम प्रेजेंट है, आप उसको फिलअप कर लीजिएगा। अगर आपका एड्रेस परमानेंट प्रेजेंट दोनों सेम ही है तो आप सिंपल यहाँ पे ऑप्शन दे रहा होगा click here to same present address पे क्लिक कर लीजिएगा, वरना अगर नहीं है तो आप भर सकते हैं जहाँ पे आपका एड्रेस है, ठीक।
और जो सबसे जो लास्ट रजिस्ट्रेशन करने की जो लास्ट स्टेप है उसमें क्या है, बोला गया पासवर्ड मिनिमम एट कैरेक्टर्स, ठीक है। आपको जो पासवर्ड बनाना है वो क्या है, एक यूनिक कोड बनाना है, ठीक है। यूनिक कोड किस लिए, क्योंकि आपके प्राइवेसी के पर्पज के लिए होता है, ठीक है। तो आप जितना अच्छा अपना स्ट्रॉन्गेस्ट पासवर्ड बनाएंगे उतना आपको सही रहता है, ठीक है। तो इंटर पासवर्ड करिएगा और फिर कंफर्म पासवर्ड, और एक सिक्योरिटी जो होता है वो क्या होता है, सिक्योरिटी क्वेश्चन जो होता है, आ, जैसे मैंने पहला वाला ऑप्शन क्लिक कर दिया, which is your favourite book, मेरा फेवरेट बुक क्या है, तो मैंने पीसीएम कर लिया, कुछ भी कर लिया अपने हिसाब से, जो भी आपको अच्छा लगे आप वो वहाँ पे फिलअप कर सकते हैं। ये किसके लिए होता है, रिकवरी पर, रिकवरी पर्पज़ के लिए होता है, ठीक, कि आपका अगर फॉर्म जो आपके जो डॉक्यूमेंट के रिलेटेड जो भी आपकी इन्फॉर्मेशन है वो पासवर्ड रीसेट करने के लिए इसके थ्रू आप पासवर्ड रीसेट कर सकते हैं। देन आफ्टर आप इस पर जो सिक्योरिटी पिन नंबर है आप सिंपल पुटअप करके आप यहाँ पे सबमिट कर लेंगे। जैसे सबमिट करेंगे, ठीक है, आपको ओटीपी के थ्रू आपको एप्लीकेशन नंबर एक प्रोवाइड कर दिया जाएगा। उस एप्लीकेशन नंबर को लेके आप सिंपल साइन इन डॉट, यहाँ पे जैसे आपको साइन इन का ऑप्शन शो हो रहा है, वेट फॉर सेकेंड, यहाँ पे साइन इन पे जैसे क्लिक करेंगे, ठीक है, देन आफ्टर यहाँ पे ऐसा इंटरफेस आपको शो ऑफ होगा। तो एप्लीकेशन नंबर फिल करिएगा और जो पासवर्ड होगा उसको फिल करिएगा। देन आफ्टर आप यहाँ पे सिक्योरिटी पिन डाल के उसको लॉगिन पर कर देंगे। जैसे करेंगे तो नेक्स्ट ऑप्शन आपको शो ऑफ हो रहा है ना, ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म जो है, फिल ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म वो वाला ऑप्शन क्लिक हो जाएगा। तो अगर आपको फॉर्म फिलअप करने में प्रॉब्लम होता है तो हमारी जो नेक्स्ट वीडियो होगी वो इसी पर होगी कि जो सेकेंड स्टेप है फॉर्म को कैसे फिलअप करते हैं, ठीक है फ्रेंड। तो thanks for watching this video दोस्तों।